कठ्यार में पुलीस की बड़ी उपलब थी टाइल्स बेवसाई डबलू सा और भाजपा नेता बिरेंदर यादप पर दुकान में घुसकर गोली मारने के मामले में शूटर डबलू सिंग सहीद गटना में सयोग करने वाले चार अपड़ादी गिरफतार एक देशी कट्टा और तीन जिन्दा कार्तूस बड़ामत बताते चले 17 अक्टूबर नगर्त थाना चेदर के सिम मंदिर चोग इस्तित ताइल्स दुकान में घुसकर अपड़ादियों ने दुकंदार और दुकान में महजूद भाजपा नेता को गोली मार कर घायल कर दिया था पूरी वारदा सीसी टीवी में कैद हुई थी इसी के आधार पर पुलीस ने घटना को अन्जाम देने वाले डबलू सिंग को गिर्फतार किया जबकि एक अपड़ादी अब तक फरार है दो तीन दिन पाले दो अपरादियों द्वारा फायरिंग की गए थी जिसमें डबलू सा और विरंदरियादो जो ब्यक्ति जक्तमी हो गए थे गंसर्ट इंजिली से उसमें सीसी टीवी और अनुसंधान के और जिंदो की मदद से दोनों अपरादियों को पहस्याना गया औ और उसमें से एक डबलू सीन जो कुख्यात अपरादियों को गिरतार किया गया है और उनके द्वारा जो इस गटना में फायरिंग की गई अथियार है वो बरामत किया गया है एक चोरी अथवा लूटा गया मोर्साइकिल बरामत किया गया है तीन चक्र जिंदा कार्थ बरा एक अन्य अपरादी के विरूत छाप वारी जाली है। इस करम में अनुसंधान के करम में ये बात प्रकास में आई कि इन्नों के द्वारा तीन-चार प्यक्तियों की सहायता से तीन-चार ब्यावसाईयों को फोन भी किया गया घटना के दिनी और इनको आश्रह देने और मोब कि भी भूमिका पाई गई सुजीत जाप, गोर्डन और एक मुहमद राजा उन तीनों को भी गिरफतार किया गया है। और सुशंगत धाराओं में प्रात्मी की दर्ज की जा रही है। नई प्रात्मी की आंसर्ट से समन्दे और पुराने में लोगों को अनुसंधान प्रा की आधुनिक सुविधा, वतानो कुलित रूम एवन सूट, 24 घंटे एलेक्ट्रिक बैकप की गैरंटी, सुभब्रेकफास्ट की सुविधा, हाई स्पीड वाइफाई की सुविधा, आपके कमरे में चाय और कॉफी बनाने की मशीन, आपके सुरक्षा के लिए CCTV से लैस पू झाल